Hi friends, I am Abhishek, welcome to my YouTube channel The Ocean of Shiksha. तो इस वीडियो में हम 27 ईयर प्रीलिम्स क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर रहे हैं, जो कि हमारा सब्जेक्ट और यूनिट में डिवाइडेड है। जो हमारा हर एक यूनिट है वो क्या है, कुछ सीरीज में डिवाइडेड है। जैसे कि हमारा जो एशियंट हिस्ट्री है, मिडिवल हिस्ट्री है, मॉडर्न हिस्ट्री है और इंडियन नेशनल मूवमेंट है। तो हमारा जो एशियंट हिस्ट्री का जो twenty seven year previous year question paper discuss हमने कंप्लीट कर लिया है। अभी हमारा मिडिवल हिस्ट्री है, तो ये आज का हमारा मिडिवल हिस्ट्री का दूसरा पार्ट रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लास्ट क्वेश्चन के रिकॉल के साथ। लास्ट वीडियो में जो हमने पहला क्वेश्चन डिस्कस किया था उसमें ये था कि जो मुगल चित्रकला कला शैली है, शैली ने भारतीय लघु कला के विभिन्न विद्यालयों की रीढ़ की हड्डी का स्तंभ बनाया था। निम्नलिखित में से कौन सा चित्र कला शैली मुगल चित्रकला से प्रभावित नहीं हुई थी? तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन डी, यानी कि काली घाटा। दूसरा क्वेश्चन में हमें ये बताना था कि मध्यकालीन के प्रसिद्ध विविधता कौन थे, यानी कि जो मिडिवल पीरियड था तो उस टाइम के फेमस जूरिस्ट कौन थे। ऑप्शन ए है हमारा बिजनेश्वर, ऑप्शन बी है हमारा हिमेदर हिमेदरी, ऑप्शन सी है हमारा राजशेखर, ऑप्शन डी है हमारा जीतू वाहन। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन में हमें ये बताना था कि निम्नलिखित में से किस स्मारक में एक गुंबद है जिसे दुनिया का सबसे बड़ा गुंबद कहा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन डी, यानी कि गोल गोल गुम्बद, जो कि बीजापुर में हमें देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन ये था कि जो अस्त्र प्रधा प्रधान काउंसिल मिनिस्टर था वो हमें किसके एडमिनिस्ट्रेशन टाइम पीरियड में देखने को मिला था। तो ये था इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन डी, यानी कि मराठा एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पे हमें अस्त्र प्रधान देखने को मिला था। अगला जो क्वेश्चन दिया गया उसमें से मैं ये बताना कि किस सैन्य कारनामों के दौरान मानचित्र में दर्शाए गए गए मार्ग के अनुसार किया गया था। तो ऑप्शन इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन डी, यानी कि मलिक काफूर। अगला जो क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना था कि जो अपभ्र अपभ्रंश शब्द है जो मध्यकालीन में संस्कृत ग्रंथ में किया गया था तो वो किसको डिनोट करने के लिए किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन सी, यानी कि कुछ आधुनिक भारतीय भाषाओं के प्रारंभिक रूप के रूप में किया गया था। सातवां क्वेश्चन में हमें ये बताना था कि ये जो नस्तालिक है वो क्या है। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन ए, यानी कि एक पेरेशियन स्क्रिप्ट था जो कि मिडिवल भारत में इसका यूज किया गया था।
अगला जो क्वेश्चन था उसमें हमें ये बताना था कि जो वो जिस किस सूफी संत ने कहा था कि जो भक्ति संगीत है भक्ति संगीत उनके करीब ले जाने का एक तरीका है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि मुइन उद्दीन चिश्ती। अगला जो क्वेश्चन था उसमें हमें ये बताना था कि किस मुगल शासन के तहत मुगल चित्रकला को अपने चरम सीमा पर पहुँचा दिया गया था। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन सी, यानी कि जहांगीर। हमारा जो लास्ट क्वेश्चन था उसमें ये बताना था कि जो मध्यकालीन भारत में जो मनसबदारी प्रणाली यानी कि जो मनसबदारी सिस्टम है उसकी शुरुआत किस लिए की गई थी। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन डी, यानी कि इफेक्टिव क्लीन एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि स्वच्छ प्रशासन को प्रभावित करना। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। आज का जो पहला क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना है कि करेक्टली पेयर कौन सा है। ऑप्शन ए है Guru Amardas Miri and Puri, option B है हमारा गुरु अर्जुन देव आदिनाथ, ऑप्शन सी है हमारा गुरु रामदास दाल खालसा, और ऑप्शन डी है हमारा गुरु गोविंद सिंह मंजी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि गुरु अर्जुन देव आदिनाथ। जो हमारा गुरु हरगोविंद है तो वो तो वो उनका किससे करेक्टली मैच होता, तो यहाँ पे था मीरी एंड पूरी। और जो <clears throat> हमारे गुरु गोविंद सिंह थे वो कौन थे, तो दल खालसा। तो इसलिए जो इसका राइट आंसर था वो था ऑप्शन बी, यानी कि गुरु अर्जुन देव का आदिनाथ आदि ग्रंथ से करेक्टली मैच है। दूसरा क्वेश्चन हमें ये बताना है कि जो हमारा प्रेम वाटिका है, जो कि भगवान श्री कृष्ण के लाइफ पे ये पोयम है, वो किसके द्वारा लिखी गई थी। तो ऑप्शन ए है बिहारी, ऑप्शन बी है सूरदास, ऑप्शन सी है रसखान, ऑप्शन डी है कबीर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि रसखान। रसखान के द्वारा द्वारा फिफ्टीन फिफ्टी एट से sixteen twenty two sorry twenty eight के बीच में आ, जो भगवान श्री कृष्ण के लाइफ के ऊपर जो पोयम लिखी है वाटिका लिखी गई थी। तो जो हमारे रस खान है उनका जन्म एक आ, मुस्लिम परिवार में हुआ था, लेकिन वो किसको फॉलो करते थे, तो भगवान श्री कृष्ण को फॉलो किया करते थे। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। आज का जो हमारा अगला क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना है कि जो बलबन ने अपनी शक्ति को मजबूत करने के बाद भव्य उपाधि जो धारणा की थी वो कौन सी टाइटल अवधारणा की थी। तो ऑप्शन ए है टूटे इन, ऑप्शन बी बी है कैसर इल हिंद, ऑप्शन सी है जिल्ले लाही, ऑप्शन डी है दिन ए लाही। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि जिन्ने लाही। यानी कि जो फारसी दरबारी मॉडल ने बलबन के राजत्व की अवधारणा को प्रभावित किया था, जिसके कारण क्या था उन्हें पदभार ग्रहण करवाया गया था, जिसमें क्या था तो जिल्ले इल्लाही था, तो जिसका अर्थ होता है ईश्वर की छाया। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि जिल्ले लाही।
आज का जो अगला क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना है कि जो अकबर के जो अकबर का जो शासन काल था उसमें मान्यता प्राप्त जो केंद्र प्रशासित तंत्र थे के तहत में जो सैन्य विभाग के प्रमुख कौन हुआ करते थे? तो ऑप्शन ए है दीवान, ऑप्शन बी है हमारा मीर बख्शी, ऑप्शन सी है मीर समन, ऑप्शन डी है बख्शी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी कि मीर बख्शी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी कि मीर जाफ़र। मीर जाफ़र जो हुआ करते थे वो सैन्य और जो खुफिया सैन्य हुआ करते थे उन्हीं के प्रमुख हुआ करते थे। वे चीफ कमांडर नहीं बल्कि वे पेमेंट मास्टर जनरल थे। और जो मीर आ, मीर बख्शी थे वो क्या करते थे, जितने भी जो खुफिया सैन्य यानी कि जो खुफिया अधिकारी हुआ करते थे और जो समाचार पत्रकारों से वो अपनी क्या करते थे, सूचनाएँ प्राप्त करते थे। तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन बी यानी कि मीर बख्शी। अगला जो क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना है कि दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, एक है व्याख्या और दूसरा है कारण। तो हमें उसमें बताना है कि ऑप्शन के अनुसार कि क्या सही है और क्या गलत है। तो हमारा पहला जो व्याख्या है वो ये कह रहा है कि जो भारत की खुफिया के चिश्ती आदेश के प्रायोजक और सबसे प्रमुख व्यक्ति ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं। इसका जो कारण है, कारण ये बता रहा है कि जो चिश्ती आदेश है वो अजमेर के एक गांव चिश्ती से अपना नाम लेता है। तो ऑप्शन हमें ऑप्शन है, ऑप्शन ए है हमारा कि both are true but R is correct explanation of A, यानी कि हमारे दोनों स्टेटमेंट यानी कि व्याख्या और कारण दोनों सही है और आर जो यानी कि जो कारण है वो व्याख्या की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन बी है हमारा दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है बट जो हमारा का व्याख्या कारण है वो व्याख्या की गलत एक्सप्लेनेशन करता है यानी कि सही एक्सप्लेनेशन नहीं करता है। ऑप्शन सी हमारा कारण सही है व्याख्या गलत है। ऑप्शन डी कहता है हमारा व्याख्या गलत है कारण सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी कि जो हमारा व्याख्या है वो सही है कारण गलत है। तो देखते हैं कारण क्यों गलत है हमारा, यानी कि जो चिश्ती आदेश है वो क्या है, तो इस्लाम की रस्मवादी के भीतर की एक सूफी शाखा मतलब सूफी आदेश है जिसे चिश्ती में स्थापित जिसे चिश्ती <clears throat> जिसे चिश्ती में स्थापित किया गया था। कहाँ? तो <clears throat> ये जो हमें देखने को मिलती है हेरात अफगानिस्तान के गांव में, इसे गांव के एक छोटा सा शहर है वहां पे स्थापित किया गया था। तो किसके द्वारा किया गया था? जो हमारा आदेश अबू वो इसाक समी है तो उनके द्वारा इसे स्थापित किया गया था। जो हम जो चिश्ती संतों, जो चिश्ती थे, वे संतों के सबसे प्रसिद्ध मुइद्दीन चिश्ती थे, जिन्हें, <clears throat> जिन्होंने गरीब नवाज़ के नाम से भी जाना जाता था। तो जो गरीब नवाज़ का जो मतलब होता है वो क्या था? तो गरीबों का हितैषी, जो कि अजमेर में हमें देखने को मिलता है। तो इसलिए हमारा जो कारण था वो क्या हो गया? तो गलत हो गया था। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि आ, हमारी व्याख्या सही है, कारण गलत है। आ, अगला जो क्वेश्चन है उसमें हमें ये करेक्टली मैच करना है किससे? तो जो डिफरेंट लैंग्वेजेस है और महाभारत के विषय में जो उनकी कृतियाँ हैं उनसे रिलेटेड हमें क्या करना है, इन्हें करेक्टली मैच करना है। जो ऑप्शन ए है हमारा सरलदास बंगाली, ऑप्शन बी हमारा काशीराम उड़िया, ऑप्शन सी हमारा टिक्काना मराठी और ऑप्शन डी हमारा पंपा कन्नड़। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि पंपा कन्नड़। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि पंपा कन्नड़। यानी कि जो पंपा कन्नड़ थे वो कहाँ, कन्नड़ के एक कवि हैं जिनकी रचनाओं में उनकी मान, मान्यताओं की को दर्शाया गया है। विक्रमार्जुन जिन्हें पंपा भारत के नाम से भी जाना जाता है, तो उन्हें जो व्यास जी थे उनके महाभारत कविता, जो महाभारत का जो महाकाव्य है उनका कन्नड़ संस्करण इन्हीं के द्वारा किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर था वो था option D is correct answer. अगला जो क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना है कि जो अमेरिका की खोज, यानी अमेरिका की खोज का उल्लेख करने वाला मध्यकालीन भारतीय उल्लेख लेखक कौन है? ऑप्शन ए है हमारा मलिक मोहम्मद जायसी, ऑप्शन बी है अमीर खुसरो, ऑप्शन सी है रसखान, ऑप्शन डी है अबुल फजल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि अबुल फजल। अबुल फजल के द्वारा ही डिस्कवर ऑफ इंडिया, यानी कि जो मध्यकालीन में जो डिस्कवर ऑफ इंडिया का जो ले, आ, लेखक कौन है तो अबुल फजल है। आज का जो अगला क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना है कि जो शिवा, शिवाजी के अष्ट प्रधान के सदस्य जो विदेश मामलों को देखा करते थे तो वह कौन थे, उनका क्या नाम था? ऑप्शन ए है पेशवा, ऑप्शन डी है सचिव, ऑप्शन डी है, ऑप्शन सी है पंडित राव, ऑप्शन डी है सुमंत। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि सुमंत। जो सचिव, जो सचिव हुआ करते थे वो राज परिवार परिवर्तन मंत्री थे, और जबकि जो रंजित राव, सॉरी जो पंडित राव थे वो धार्मिक मामले को देख रेख किया करते थे, और जो सुमंत थे वो विदेशी, विदेश के, आ, विदेश मंत्री के रूप में काम किया करते थे। इसलिए जो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन डी, यानी कि सुमंत।
अगला जो क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना है कि जो गंधार की जो हार हुई थी वो किस प्रकार से मुगल एम्पायर के लिए एक बड़ा झटका था। ऑप्शन ए है हमारा नेचुरल रिसोर्सेज यानी कि प्राकृतिक संसाधन, ऑप्शन बी है हमारा बर्फ बर्फ क्षेत्र, ऑप्शन सी है हमारा संचार, ऑप्शन डी है हमारा रणनीतिक गढ़ यानी कि स्ट्रेटेजिक स्ट्रॉन्ग होल्ड। तो इसका जो राइट आंसर था वो तो ऑप्शन डी, यानी कि जो शाहजहां ने 1638 में ईरानियों के से गंधार को पुनः प्राप्त किया, लेकिन तीन अभियानों के बावजूद 1949 में इसे फिर से खो दिया था आ, खो दिया था। गंधार की हार के का बड़ा झटका था क्योंकि यह एक रणनीतिक गढ़ था, यानी कि जैसे जैसे ही जो शाहजहां वो हमारा जो ये कन्ना वो क्या बोलते हैं गंधार को जैसे ही हारे थे तो वो क्या था उनके लिए एक स्ट्रेटेजिक स्ट्रॉन्ग होल्ड था। तो इसका जो राइट आंसर था वो तो ऑप्शन डी यानी कि स्ट्रेटेजिक स्ट्रॉन्ग होल्ड। अगला जो क्वेश्चन है उसमें हमें ये बताना है कि जो संतलत पीरियड था उस उस संतलत पीरियड में ये जो फवाजिल का अर्थ क्या है। ऑप्शन ए है रसोइयों का अतिरिक्त भुगतान, ऑप्शन बी है हमारा वेतन के बदले दिया गया राजस्व, ऑप्शन सी है हमारा इक्तादारों द्वारा राजकोष को भुगतान की गई अतिरिक्त राशि, या ऑप्शन डी है हमारा किसानों से निकाली गई अवैध वसूली। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि जो इकादारों द्वारा राजस्व रा, राजकोष में भुगतान की गई अधिक राशि। जो फवाजिल इका धारकों का आय आय और व्यय के बीच में क्या था तो एक संतुलन था। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का Medieval History का twenty seven previous year question paper discussion, जिसमें हमने सन 1996 से लेकर के 1997 तक के क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये डिस्कशन सीरीज पसंद आ रही होगी। तो इसी डिस्कशन सीरीज से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching friend. जय हिंद।